अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने अपने नए टॉपिक the solar system की रीडिंग स्टार्ट करनी है। जैसे कि आपको पता है कि हम ना यूनिवर्स के बारे में पढ़ रहे हैं और आज हम लोगों ने सोलर सिस्टम के बारे में बात करनी है। लास्ट प्रीवियस रीडिंग में भी आपको आपसे सोलर सिस्टम के बारे में बात की जा चुकी है। आज इसको ज़रा हम डिटेल में पढ़ेंगे। Our sun is the only a medium size star compared with other in the universe. हमारा जो सोलर सिस्टम का सन है वो एक वाहिद एक ऐसा सितारा है जिसको यूनिवर्स के दूसरे बड़े बड़े सितारों के साथ कंपेयर किया जा सकता है। Even though its diameter is more than one hundred times that of the earth. अगरचे इसका जो डायामीटर है, इसका जो आ, आ, कह सकते हैं इनके आ, इसकी इसका जो डायमीटर, इसका हुजम, इसका जो साइज़ है वो हमारी ज़मीन से जो है वो सौ गुना जो है, यानी कि जितनी हमारी ज़मीन है उससे सौ गुना बड़ा है सूरज। It has eight planets going around it all together they form that we call our solar system. और इसमें जो है इसके गिर्द जो है वो तकरीबन आठ जो सियारे हैं वो गर्दिश कर रहे हैं अपने अपने मदारों पर, और ये सारे के सारे मिलकर जो है वो हमारा सोलर सिस्टम बनाते हैं। Contains about 99% of all the material found in our uh, solar system. जो uh, सूरज है वो जितना हमारा सोलर सिस्टम है उसका जो 99% हिस्सा है, जो 99 मटेरियल है वो सारा के जो जितना है वो सूरज, यानी कि सूरज बाकी जो आठ सियारे हैं वो वन परसेंट है और 99 परसेंट जो हिस्सा है हमारे मटेरियल का जितना भी है वो सूरज में पाया जाता है। The heat of sun comes from a kind of the nuclear explosion going on continually in his heart. जो गर्मी है सूरज की वो एक ऐसे है जैसे एक न्यूक्लियर जो है बॉम्ब ब्लास्ट होता है, जितनी हीट वहाँ से निकलती है इतनी मुसलसल हीट जो है वो सूरज से जो है वो आती रहती है। Where the temperature is about sixteen lakh Celsius, जो है जो टेम्परेचर है वो तकरीबन सोलह लाख जो है वो सेल्सियस वहाँ का टेम्परेचर है। This heat is the source of all life on earth, और यही जो हीट है वो ज़मीन पर ज़िंदगी की वजह बनती है। The eight planets of our solar system move around the sun in orbits which are not circular. जी आठ सितारे सियारे हैं जो हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद है और वो अपनी अपनी मदार में, यानी कि अपनी अपनी जो उनका दायरा कार है उसमें जो सूरज के गिर्द जो है वो चक्कर लगाते हैं। और ये चक्कर सर्कुलर यानी कि दायरे की शक्ल में नहीं होता बल्कि बट एलिप्टिकल और ओवल इन शेप। एलिप्टिकल कहते हैं अंडे की शक्ल, बेज़वी शक्ल को, तो ये अंडे की शक्ल यानी कि बेज़वी शक्ल में बेज़वी साइड पर जो है वो चक्कर जो है वो सूरज के गिर्द लगा रहे होते हैं। The time for each planet to make one journey around the sun determines the length of that planet's year. जितनी देर में एक सियारा सूरज के गिर्द चक्कर लगाता है वो ड्यूरेशन उस प्लानट का साल कहलाता है। जैसे अर्थ अर्थ की एग्जांपल लेते हैं। Earth for example take 365 one uh, 365 one over 4 days to go once round the sun so that our year is uh, 365 days. जी हमारे जो ज़मीन है वो तीन सौ पैंसठ दिनों में अपना एक चक्कर जो है वो सूरज के गिर्द मुकम्मल करती है, लिहाजा हमारा जो एक साल होता है वो तीन सौ पैंसठ दिनों में शामिल होता है। एवरी फोर्थ ईयर, हर चार साल के बाद one day is added to make up for the one by four day. This is called leap year and has a three sixty six days. हर चार साल के बाद एक दिन जो है वो शामिल कर दिया जाता है साल में, और ये जो साल है जिसको हम लीप ईयर भी कहते हैं वो थ्री सिक्सटी सिक्स डेज़ का होता है। Mercury the nearest planet to the sun, जो मरकरी है वो सूरज के सबसे नज़दीक तरीन सियारा है। Which is round in eighty eight days, जो है वो एटी एट डेज़ में अपना एक चक्कर जो है वो पूरा करता है, यानी कि मरकरी में साल जो है वो एटी एट डेज़ का होता है। While Neptune the planet furthest from the sun takes one sixty five of our years, जबकि नेपच्यून जो कि सूरज से बहुत दूर है वो अपना एक चक्कर पूरा करने के लिए हमारे एक सौ पैंसठ साल होंगे तो वहाँ का जो है वो एक चक्कर जो है वो पूरा होगा। The planets differ very considerably in size, जो सियारे हैं वो अपनी साइज़ में अपने हुजम में बहुत मुख्तलिफ होते हैं। Mercury is a four thousand eight hundred seventy eight kilometre in diameter while gigantic, gigantic बहुत बड़ा, Jupiter is a one lakh forty three thousand eight hundred eighty four kilometers. Earth diameter is a twelve thousand seven hundred fifty six kilo fifty six kilometers. ये हम जो जितने मुख्तलिफ सियारे हैं जो सूरज के सोलर सिस्टम के हिस्से हैं ये उनके साइज़ बताए गए हैं। And Venus are too close to the sun. Mercury और वेनस जो है वो सन के सूरज के बहुत नज़दीक है and so hot that no life could exist there. यही वजह है कि वो इतने गर्म है, ज़ाहिर है सूरज से ज़्यादा जितने करीब होंगे उनके हॉट होने का जो चांसेस है वो उतने ज़्यादा होंगे, तो वो इतनी ज़्यादा उधर गर्मी है कि वहाँ पर ज़िंदगी जो है वो वकू पज़ीर नहीं हो सकती, वहाँ पर ज़िंदगी का वजूद मुमकिन ही नहीं है। The surface temperature of Venus is about four hundred sixty two Celsius and Mercury four thirty Celsius on the side facing the sun, minus one eighty on the side facing away from it. The clouds on Venus are largely made up of the sulfuric acid. जो यहाँ पर क्लाउड्स हैं, जो बादल हैं, वो सल्फ्यूरिक एसिड से बनते हैं। The force of gravity on Jupiter is 2.4 times as much as on Earth. जो ग्रेविटी है वो जुपिटर पर हमारी ज़मीन के मुकाबले में 2.4 जो है वो ज़्यादा है। If you weigh 50 kilograms on Earth, अगर आपका वज़न ज़मीन पर 50 किलोग्राम है तो इसका मतलब है कि जुपिटर पर आपका वज़न जो है वो 120 किलोग्राम होगा। The other planets apart from Mars are bitterly cold. Saturn is a minus 172 Celsius and Jupiter minus 150. और जो सूरज से दूर है सियारे, उनका जो है वो इतना कम है टेम्परेचर कि वहाँ पर सर्दी जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा कोल्ड होते हैं। The little atmosphere they have is it is of gases which are poisonous to us. और उनका जो एटमॉस्फेयर में जो गैसेस पाई जाती हैं वो हमारे लिए बहुत जहरीली हैं। That's why वहाँ पर ज़िंदगी का एग्जिस्ट करना पॉसिबल नहीं है। But there may be perhaps was some kind of life on Mars. लेकिन किसी किस्म की जो ज़िंदगी है वो मार्स पर पाई जा सकती है। Even if only single celled creature like a germs or bacteria, चाहे वो बैक्टीरिया की फॉर्म में या जर्म्स की फॉर्म में ज़िंदगी हो, लेकिन कहा कहा जा सकता है कि वहाँ पर यूनिसेलुलर जो ज़िंदगी है वो पाई पाई जा सकती है। Scientist are desperately trying to find out uh, at the moment and several spacecraft have been there to scoop up soil from the surface and analyze it, sending back radio message. ज़िंदगी की तलाश में, ज़िंदगी के वहाँ पर उम्मीद में साइंटिस्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि वो अपने स्पेसक्राफ्ट वहाँ पर भेजते हैं, वहाँ की मिट्टी का, वहाँ की सरफेस का जो है वो जायज़ा लिया जाता है और रेडियो मैसेजेस के ज़रिए सारे पैगाम, सारी तफसीलात जो है वो वापस ज़मीन पर भेजी जाती है और इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया जाता है कि आया कि मार्स में ज़िंदगी पॉसिबल है या नहीं है। We know that the most important thing to support life as we know it are water and oxygen. हमें पता है कि ज़िंदगी के लिए दो एलिमेंट सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, पानी और oxygen. There are small amount of oxygen in Mars atmosphere and probably water in the form of ice under the surface. एक छोटी सी अमाउंट जो है वो ऑक्सीजन की भी <laughs> जो है वो मार्स में पाई गई है और ये भी मुमकिन है कि वहाँ के सरफेस के अंदर बर्फ़ की शक्ल में कुछ पानी भी पाया जाए। While temperature are very harsh by earth standards, लेकिन ज़मीन के मुकाबले में जो टेम्परेचर है मार्स का वो बहुत ज़्यादा हार्श, मुश्किल है। Minus one twenty Celsius to seventeen Celsius some form of the light might have been possible. अगर लाइट वहाँ पर कहीं पर मार्स में पहुँच रही है तो वहाँ पर टेम्परेचर कुछ ज़्यादा हो जाता है, अदरवाइज़ ये minus one forty Celsius grade तक जाता है।
The planets are not equally spaced out. जो सियारे हैं उनके बीच में जो फ़र्क है, जो खला है, वो एक जैसी नहीं है। But differ widely in their distance from the sun, बल्कि वो अपने जो है सन से उनका जो फासला है वो मुख्तलिफ है। Scientist can learn a lot about the planet through satellite telescopes. जो साइंटिस्ट हैं वो टेलीस्कोप्स के ज़रिए, सैटेलाइट टेलीस्कोप के ज़रिए बहुत कुछ जानने की कोशिश कर रहे हैं। Like the Hubble and Chandra which transmit images back to the earth. जैसे कि हबल और चंद्रा टेलीस्कोप है जो वहाँ से पिक्चर्स लेकर, तस्वीरें लेकर स्पेस की दोबारा ज़मीन पर भेजते हैं। यहाँ पे आपके जो है इन्फो पेज की साइट पे इन्फो दी गई है, इंफॉर्मेशन दिए गए हैं। ये इधर से ही आपके एमसीक्यूज़ और शॉर्ट क्वेश्चन ज़्यादातर बनते हैं, इनको ज़रूर रीड आउट कर लिया करें। Pluto used to be the ninth planet of the solar system. Pluto को आ, किसी वक्त में सोलर सिस्टम का नया नवा सियारा जो है वो समझा जाता था। However, in August 2006 the International Astronomical Union decided that since Pluto did not meet all the condition it would no longer be called a planet. क्योंकि ये एक तो सूरज से बहुत ज़्यादा दूर था और सोलर सिस्टम की बाकी सारी कंडीशंस को ये पूरा नहीं कर रहा था, लिहाजा अब ये सोलर सिस्टम का हिस्सा नहीं रहा। आज की हमारी रीडिंग यहाँ तक। अब इंशाल्लाह नेक्स्ट फर्दर लेक्चर्स में जो है वो मज़ीद रीडिंग और क्वेश्चन आंसर के साथ लेक्चर होगा। अल्लाह हाफिज़।